Hello everyone, welcome to Success Point. तो हमने टारगेट 25 प्लस सीरीज स्टार्ट की थी, उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हुए आज हम जो MCQ करने वाले हैं वो करने वाले हैं partnership पे। तो एग्ज़ाम अभी थोड़ा सा डिले हुआ है ड्यू टू सम रीजंस, वो सब आपको पता ही है। तो आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखें क्योंकि एग्ज़ाम तो होना ही है कभी ना कभी, ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है partners current account are opened when the capital account are, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जब हम पार्टनर्स के अकाउंट्स खोलते हैं तो वो हमारे पास दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक फिक्स्ड अकाउंट होता है, ठीक है, और एक होता है फ्लक्चुएटिंग, ठीक है। फिक्स्ड में दो टाइप के अकाउंट आते हैं, जिसमें एक हम बोलते हैं कैपिटल अकाउंट, ठीक है, और दूसरा आता है करंट अकाउंट। और फ्लक्चुएटिंग में सिर्फ हम क्या निकाल, कौन सा अकाउंट बनाते हैं, कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो बोलता है कि पार्टनर का करंट अकाउंट ओपन कब होगा, जब कैपिटल अकाउंट आर, ठीक है। तो करंट अकाउंट मुझे, मैं आपको बता रहा हूँ कि करंट अकाउंट तब ओपन होता है जब फिक्स्ड अकाउंट में हम, फिक्स्ड अकाउंट के अंदर हम दो अकाउंट बनाते हैं, एक कैपिटल और एक करंट। तो सिर्फ फिक्स्ड अकाउंट के अंदर ही हम दो अकाउंट बनाएंगे, फ्लक्चुएटिंग में सिर्फ एक ही अकाउंट बनाएंगे, वो होता है कैपिटल अकाउंट। तो करंट अकाउंट पूछ रहा है तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा फिक्स्ड, ठीक है, जो कि ऑप्शन ए रहने वाला है, ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि interest on capital account of partner under fluctuating account capital method is credited to, ठीक है। तो ये पहले क्वेश्चन में मैंने बताया कि पार्टनर के दो टाइप के अकाउंट होते हैं, एक फिक्स्ड और एक फ्लक्चुएटिंग। फिक्स्ड में हम कैपिटल अकाउंट बनाते हैं और करंट अकाउंट बनाते हैं, और फ्लक्चुएटिंग में हम कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछता है था interest on capital account of partner under fluctuating capital account method is credited to, तो वहाँ पे तो सिर्फ एक ही अकाउंट बनता है, ठीक है, वो होता है कैपिटल अकाउंट। तो क्या आ जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है। तो क्या आ जाएगा पार्टनर कैपिटल अकाउंट, ठीक है। होप सो आपका ये डाउट वगैरह ना हो, कोई क्लियर हो सारा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि in the absence of agreement to the contrary partner share profit and losses in the, ठीक है। तो जब PARTNERSHIP आपको पता है कि एक से ज़्यादा जब पार्टनर मिलके कोई फर्म ओपन करते हैं या कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसको हम PARTNERSHIP बोलते हैं। तो जब PARTNERSHIP स्टार्ट होती है तो वहाँ पे <clears throat> एक एग्रीमेंट साइन करते हैं पार्टनर जितने भी होते हैं, उसको हम डीड बोलते हैं, एग्रीमेंट डीड बोलेंगे, ठीक है। डीड के अंदर सब कुछ मेंशन होगा कि अगर कल को प्रॉफिट होता है तो हम कितने परसेंट प्रॉफिट जो है वो आपस में शेयर करेंगे, लॉस होगा तो उसके लिए क्या प्रोविज़न होंगे, अगर कोई पार्टनर कैपिटल ला रहा है, एक्स्ट्रा कैपिटल इन्वेस्ट कर रहा है बिजनेस में तो उसके लिए क्या प्रोविज़न होंगे, तो ये सब जो है वो PARTNERSHIP डीड में मेंशन होता है। लेकिन सम टाइम्स क्या होता है कि जो PARTNERSHIP होती है वहाँ पे एग्रीमेंट डी, डीड नहीं होती है, ठीक है, PARTNERSHIP डीड नहीं होती है। तो उस केस में क्या होता है कि इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932 जो होता है वो इम्प्लीमेंट हो जाता है। तो उसके अंडर जो है वो प्रोविज़न जो भी बताए होते हैं वो चलते हैं। तो उसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि प्रोविज़न रहते हैं, जैसे एक तो रहता है कि आप कितने परसेंट जो है वो आ, क्या कहते हैं प्रॉफिट शेयर करोगे, ठीक है, एक कितने परसेंट प्रॉफिट शेयर करोगे और कितने कितना जो है वो इंटरेस्ट पे प्रॉफिट दोगे, आ, मतलब इंटरेस्ट पे कितना आप जब एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ मनी जो इन्वेस्ट करेंगे उस पर कितना दोगे, ठीक है। तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि अगर PARTNERSHIP एग्रीमेंट एब्सेंस हो तो उस केस में दो तीन चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती हैं। जैसे कि अगर जो कैपिटल इन्वेस्ट करता है पार्टनर्स, पार्टनर कोई भी कैपिटल इन्वेस्ट करेंगे उस पर फर्म की तरफ से कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। और दूसरी बात ये ध्यान में रखनी है आपने कि अगर पा, पार्टनर्स ड्राइंग करते हैं मंथली मंथली बेसिस पे तो उसके उसको भी जो है वो पार्टनर को कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। और एक चीज़ जो मेन ध्यान रखना है आपने कि इस केस में जब जो भी इंटरेस्ट होगा, सॉरी जो भी प्रॉफिट जो अर्न करेंगे दोनों पार्टनर्स या जितने भी पार्टनर्स होंगे वो आपस में क्या करेंगे, इक्वली डिवाइड करेंगे। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपने जो याद रखना है वो है कि अगर पार्टनर कोई एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ मनी यानी कि जिसको लोन कहते हैं वो देगा तो उस पर कितना परसेंट, छः परसेंट उसको इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। ये सारा कब, in the absence of PARTNERSHIP deed, ठीक है। तो क्वेश्चन आप देखते हैं, हम क्वेश्चन में बोलते हैं in the absence of agreement, अगर एग्रीमेंट नहीं है तो फर्स्ट ऑप्शन है ratio of their capital in the beginning of the year, Partner share profit and losses in the ratio of, तो अगर partnership एग्रीमेंट नहीं है तो उस केस में इक्वल होता है, ठीक है, इक्वल होता है, ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन नहीं होगा क्योंकि उस केस में क्या होगा, इक्वल होगा। Second, ratio of their capital at the end of the year, ये भी नहीं होगा। रेशियो ऑफ एवरेज कैपिटल, ये भी नहीं होगा, और इक्वल रेशियो, ये ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है same in the absence of agreement to the contrary the partners are, ठीक है, तो अगर partnership डीड नहीं साइन की हुई है तो उस केस में पार्टनर्स क्या कहते हैं, entitle six percent interest on their capital only when they are profit, ये नहीं होगा, ठीक है। ये मैंने आपको बताया कि जो भी पार्टनर कैपिटल लगाएँगे उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा अगर partnership डीड नहीं है तो। सेकंड नाइन परसेंट, ये भी नहीं होगा क्योंकि कुछ भी नहीं होगा तो फिर नाइन कैसे हो जाएगा। सी आ जाएगा entitle of interest on a capital at the bank rate, ये भी नहीं होगा। D not entitle for any interest on their capital, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है करंट अकाउंट ऑफ पार्टनर। तो आ, मैंने आपको बताया है कि फिक्स्ड, जब फिक्स्ड अकाउंट बनाते हैं हम तो उसके अंदर आ, दो हमारे पास अकाउंट बनते हैं, एक कैपिटल अकाउंट और एक करंट अकाउंट, ठीक है। तो, तो कहता है कि current account of partner will always have credit balance, will always have debit balance, may have a debit balance और credit balance, can never have debit balance, ठीक है। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी करंट अकाउंट, करंट अकाउंट में हम बेसिकली लिखते क्या हैं, हमारे पास जब फिक्स्ड अकाउंट बनता है तो पार्टनर कितनी कैपिटल लगाते हैं उसको हम कहाँ पे लिख देते हैं, फिक्स्ड, फिक्स्ड अकाउंट के अंदर जो पहला अकाउंट बनता है हमारा कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट के अंदर हम वहाँ पे लिख देते हैं। लेकिन जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा, ये सब हम कहाँ पे लिखते हैं, करंट अकाउंट में। तो करंट अकाउंट में डेबिट बैलेंस भी हो सकता है और क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है। तो इसका हम, अ, हमारा आंसर आ जाएगा सी वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है interest payable on the capital of partner is charged on. तो ये हमारा बोलता है कि जब जो भी हम इंटरेस्ट पेएबल कैपिटल पे जो भी इंटरेस्ट पे करते हैं उसको हम कहाँ पे लिखते हैं, तो उसको हम लिखेंगे profit and loss appropriation account, ठीक है। इसका आ जाएगा D. Moving towards the next question. Next question कहता है interest on partner drawings under fluctuating capital account is debited to, ठीक है। तो मैंने बताया कि फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट में हम सिर्फ एक ही कैपिटल, एक ही अकाउंट बनाते हैं, वो होता है कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो कैपिटल अकाउंट में कहता है कि interest on partner drawing under fluctuating capital account is debited to partner capital account, ठीक है। तो उसमें तो एक ही अकाउंट होता है, ठीक है, फ्लक्चुएटिंग के अंदर एक ही होता है, तो वो हो जाएगा पार्टनर कैपिटल अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है general reserves at the time of admission of partner is transfer to, ठीक है। तो <clears throat> से सपोज कि मैं आपको थोड़ी सी बता देता हूँ कि अगर किसी कंपनी के अंदर दो पार्टनर काम चला रहे हैं ना, ठीक है, तो इन हाउ किसी वजह से उनको एक पार्टनर और ऐड करना पड़ रहा है, थर्ड पार्टनर, तो हम क्या करते हैं, जब दो पार्टनर्स उन्होंने इतनी मेहनत वगैरह करके बिजनेस सेटअप किया होता है, ठीक है, उसकी गुडविल गुडविल क्रिएट की होती है, तो वो क्या करते हैं कि जब नया पार्टनर ऐड होना होता है तो एक अकाउंट बना देते हैं, रिवैल्यूएशन ऑफ असेट्स कर देते हैं, ठीक है। तो रिवैल्यूएशन ऑफ असेट्स करते हैं, उसमें उनको जो भी प्रॉफिट होता है, जहाँ जो भी जो रिजर्व उन्होंने रखे होते हैं वो सारे क्या करते हैं, दोनों आपस में बांट देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन बी हो जाएगा, ओल्ड पार्टनर कैपिटल अकाउंट में वो क्या करते हैं, जो भी जनरल रिजर्व्स होते हैं उनको वो ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the incoming partner brings his share of premium for goodwill in cash it is adjusted by charging to, ठीक है। तो कहता है कि मैंने आपको अभी बताया कि जब भी नया पार्टनर आता है तो उसको गुडविल का कुछ अमाउंट देना पड़ता है। गुडविल होता है कि कंपनी की जो भी रेपुटेशन होती है, जिससे नाम होता है कंपनी का देख के, जो जिसको जिसमें लोग आ, क्या कहते हैं अपना बिजनेस चलाते हैं, या फिर कुछ अगर से suppose depend on the business, अगर कुछ आ, सामान खरीदने वाला उसका सामान सेल करने के लिए उसका बिजनेस है तो वो सामान को कंपनी की गुडविल देख के सामान ज़्यादा खरीदेंगे लोग, ठीक है। अगर से सपोज इन क्या कहते हैं फाइनेंस देने वाली कोई कंपनी है तो उस कंडीशन में कंपनी की गुडविल देख के फाइनेंस लेंगे, या फिर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं उस कंपनी के अंदर, बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। तो वो सारा क्या होता है कि कंपनी की गुडविल देख के किया जाता है। तो इससे होता क्या है कि जो गुडविल होती है वो बनती है कंपनी की, और वो बहुत सारी चीज़ें देख के बनती है, उसका पास्ट रिकॉर्ड देख के बनती है, ठीक है, कि ये कंपनी पास्ट में कैसे डील करती थी। तो ये सब होता है। तो उसके बाद होता क्या है कि जब नया पार्टनर आता है तो उसको तो <laughs> कोई एफर्ट ही नहीं लगाना पड़ता है, क्योंकि सारा बिजनेस सेटअप होता है, सब गुडविल बनी होती है। तो उस केस में क्या करते हैं, जो नया पार्टनर आता है उससे कुछ गुडविल का अमाउंट लिया जाता है कि भाई देखो हमने इतनी मेहनत की थी और तुम जो है वो मज़े से सेटअप बिजनेस पे आ रहे हो, तो इसलिए तुम क्या करोगे, गुडविल दोगे। तो वही क्वेश्चन बोल रहा है कि इन द इनकमिंग पार्टनर, जो नया पार्टनर आ रहा है वो अपना शेयर जो है वो premium for goodwill in cash लेके आ रहा है, तो वो प्रीमियम फॉर गुडविल जो है वो किसी कैश में भी ले सकता है, एसेट्स में ला सकता है, ठीक है, बहुत सारे प्रोविज़न होते हैं। तो इन केस वो अगर कैश में लाता है तो कहता है कि it is adjusted by creating to crediting to, तो इसका आंसर आ जाएगा सी, सेक्रीफाइसिंग। जो जो पार्टनर जो है वो सेक्रीफाइस कर रहे होंगे, क्योंकि से सपोज हंड्रेड रुपीज़ पहले उनको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट हो रहा है उनको, तो हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट हो रहा है तो वो दो पार्टनर आपस में बांट रहे हैं, लेकिन जब तीसरा आएगा, एडमिशन होगी पार्टनर की, तो फिर ये क्या करेंगे, थर्टी थ्री थर्टी थ्री बांटना पड़ेंगे। तो जो दो पहले वाले हैं वो सेक्रीफाइस कर रहे हैं अपना शेयर कितना कितना, सत्रह सत्रह परसेंट, तो उन्हीं सेक्रीफाइस अकाउंट में वो क्या चली जाएगी, गुडविल चली जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Z is admitted to a firm for one fourth share in the profit of which he bring ten thousand towards premium for goodwill, it will be taken by old partners in, ये सेम क्वेश्चन है पीछे वाली की तरह, इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, सेक्रीफाइसिंग रेशियो, ठीक है। जितने जितना वो सेक्रीफाइस करेंगे उसी उसी रेशियो में ये जो वन थाउजेंड है वो क्या करेंगे, उसको आपस में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है, रिवैल्यूएशन अकाउंट या फिर alternately profit and loss adjustment is a real account होगा, नॉमिनल होगा, पर्सनल होगा या फिर नन ऑफ the above होगा। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बेसिकली होता क्या है, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि जब भी <clears throat> दो पार्टनर जैसे काम कर रहे थे, ठीक है, उन्होंने तीसरा पार्टनर रखना था, ठीक है, तो जब वो तीसरे पार्टनर को लाएंगे उससे पहले क्या करेंगे, कंपनी को, कंपनी की जो पूरी वैल्यू है उसको रिवैल्यूएट कर लेंगे, उसके एसेट्स की वैल्यू देख लेंगे, उसकी लाइबिलिटीज़ की वैल्यू देख लेंगे और उसमें जो गुडविल की वैल्यू वो देख लेंगे, ठीक है। तो रीवैल्यू करके एसेट्स और लाइबिलिटी को वो अपनी रीवैल्यू कर लेंगे। सी से सपोज अगर हमने कोई मशीन या फिर कोई आ, कोई भी अगर स्टार्टिंग में हम यानी कि अप्रैल के मंथ में हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बिजनेस तो तब हम रॉ मटेरियल ख़रीदते हैं तो उसकी वैल्यू कुछ होगी से सपोज टेन थाउजेंड, ठीक है। तो जब हम यानी कि थर्टी फ़र्स्ट मार्च को क्लोज़ करते हैं तो उसकी वैल्यू में भी कम भी हो सकती है या फिर बढ़ भी सकती है। कुछ ऐसे एसेट्स होते हैं जिनकी वैल्यू बढ़ जाती है, कुछ ऐसे एसेट्स होते हैं जिनकी कम हो जाती है। तो उससे क्या होता है कि जब नया पार्टनर ऐड करना होता है तो तब एग्जैक्ट उसी दिन की जो वैल्यू है वो रिवैल्यूएट करके हमें पता चल जाती है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, उससे रिवैल्यूएशन कर लेते हैं कि अब हमारे पास एट प्रेजेंट आज इतनी वैल्यू है कंपनी की। तो उससे बेसिकली उसमें क्या होता है कि खर्चा, मतलब खर्च का पता चलता है। तो खर्चा हमेशा क्या आ, जा, आ जाता है, खर्चा जिसमें आता है वो आता है नॉमिनल अकाउंट, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, नॉमिनल अकाउंट, हाँ बी ऑप्शन, ठीक है। तो आज का अपना जो है वो चर्चा जो कि क्वेश्चन पे थी यहीं पे समाप्त करते हैं। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगेगी। Thank you, thank you very much.